सुनाओ हैप्पीएस्ट माइंड टेक्नोलॉजी लिमिटेड। अब देखिए आठ सौ चालीस रुपये पचास पैसे का प्राइस है और आज ब्लॉक डील के जरिए प्रमोटर यहाँ पर जो है बेच कर निकला है अपनी स्टेक, जो कि प्रॉमिस करी गई थी कि हम 50% को होल्ड करेंगे और इससे नीचे नहीं जाएंगे। मेजॉरिटी shareholder से घटकर minority shareholder में चले गए Ashok soota जी। ऐसे में स्टॉक के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, क्योंकि हम उन लेवल्स पर आ गए हैं दोबारा जहां से हम घूमे थे और कई बार घूम चुके हैं। क्या ये स्टेक सेल यहां से कोई एक बड़ा क्रैश आने वाला है, क्योंकि ग्रोथ के नाम पर कुछ भी नहीं है कंपनी के अंदर, क्योंकि ग्रोथ स्टॉक की वैल्यूएशन यहां पर हैप्पीएस्ट माइंड को दी गई थी। तो अभी यहां पर मार्केट के एक्सपेक्टेशन को भी यहां पर जो है बीट कर दिया है। मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था 6% की स्टेक बेचेंगे Ashok soota जी, बट यहां पर जो है 8.3% की इक्विटी चेंज हैंड्स हो चुकी है। ये यहां पर मार्केट के एक्सपेक्टेशन से ज्यादा निकल गया। 775 करोड़ का मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था इस डील का, जो एक यहां पर जो है वैल्यू, लेकिन वो 1000 करोड़ से ऊपर की निकल गई है। सो दैट ये यहां पर प्रॉमिस वाली जो बात है वो यहां पर थोड़ी सी साइड हट गई है। minority shareholder आ चुके हैं। क्या ये इतना होल्ड भी करें, क्योंकि एक लंबे टाइम से अगर आप देखें promoter stake को तो लगातार बेचे चले जा रहे हैं। आप देखेंगे 55% से लमसम लमसम कुछ यहां पर सेलिंग हो रही है मेरे हिसाब से। 53.24 तो अभी दिख रहा है, तो 53 से यहां पर जो है 53.24 से 51.35, उसके बाद 50.24% और अभी यहां पर जो है 50.24% से बिलो जा चुकी है। सो दैट यहां पर लगातार प्रमोटर जो है वो सेल कर रहा है, क्योंकि अगर आप देखें तो वैल्यूएशन भी जो है हैप्पीएस्ट माइंड की वो हायर साइड है। क्या ग्रोथ से कोई यहां पर दिक्कत हो रही है? क्योंकि ग्रोथ तो हमें दिख ही नहीं रही है। कोई सी भी आईटी कंपनी हो आपको ग्रोथ ही नहीं दिख रही। जो ग्रोथ स्टॉक का नाम लेकर यहां पर जो है हाई वैल्यूएशन पर ट्रेड कर रहे थे, लाइक है हैप्पीएस्ट माइंड, आपका लेटेंट व्यू, ये सब यहां पर जो है इनकी ग्रोथ है ही नहीं एक्चुअल में, इनकी ग्रोथ आ ही नहीं रही है। सो दैट यहां पर जो है ना कहीं ना कहीं जो ग्रोथ स्टॉक के नाम पर ये चमके थे स्टॉक, वो कहीं ना कहीं यहां पर अपने को फीका होता हुआ दिख रहा है। promoter stake जो सेल कर रहे हैं लगातार, वो एक कंसर्न वाली बात अब हो चुकी है, क्योंकि ये 50% से बिलो जा चुकी है। ये कोई यहाँ पर जो है ना हंसी मजाक की बात नहीं है, इसको थोड़ा सा कहीं ना कहीं मार्केट सीरियसली अब लेगा, क्योंकि एक लंबे वक्त से यहाँ पर सेलिंग हो रही है। इवन यहाँ पर जो है ये प्रमोटर जो बेच रहे हैं उस पैसे का क्या करेंगे, क्या यूज होना है, ये भी थोड़ा अगर बाहर निकल के आएगा तो थोड़ी सी राहत की बात होगी, लेकिन इतना भी राहत की बात नहीं है, ये थोड़ा सा कंसर्निंग है, क्योंकि अब minority shareholder बन चुके हैं Ashok soota और उन्हीं के नाम पर तो ये स्टॉक चला ही था। और अगर आप देखेंगे तो एक कह सकते हैं कि आईटी बूम इंडिया के अंदर भी आया था 2020 से 2021 के आसपास। सीधी सी बात है जो कि हमें देखने को मिला कि कई सारे आईटी स्टॉक अचानक से चल पड़े, चाहे वो दस रुपए का हो, सौ रुपए का हो, हजार रुपए का हो, वो चले हैं बुरी तरीके से। और यहाँ पर हैप्पीएस्ट माइंड का जब आईपीओ आया तो Ashok soota के जो एक्सपीरियंस है उसके बारे में बातचीत चलने लगी। ये आईटी स्टॉक आप देखिएगा किस प्राइस पर आया था, किस प्राइस तक गया, 1600 के प्राइस तक गया, जबकि आईपीओ प्राइस जो है वो लमसम लमसम 200 के करीब था, जहां तक मुझे ध्यान है, इतना याद नहीं है। और लिस्टिंग हुई थी 300 के ऊपर, और 2021 में क्या बेहतरीन रिटर्न इसने बनाकर दी, राइट। सो दैट ये एक सबसे बड़ी बात है, अपने सामने ये बात देखने को मिल रही। उसके बाद आईटी का जो बूम था वो बिल्कुल स्लो हो गया और आईटी क्रैश हो गया, जो कि आपको पता ही है। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो इसमें किसी ने भी पैसे नहीं बनाए, जबकि ये स्टॉक चला था तब भी कोई यहाँ पर ग्रोथ आई ही नहीं थी इस कंपनी के अंदर, कोई ग्रोथ अपने को नहीं देखने को मिली, सिर्फ स्टॉक चला था बिकॉज ऑफ हम आईओटी के ऊपर बात कर रहे थे, हम बात कर रहे थे थोड़ा सा नई जनरेशन की आईटी सॉल्यूशंस, आईटी सर्विसेज के बारे में, सो दैट ये स्टॉक चल पड़ा। बट वो सारी चीज़ें जो है वो फीकी रह गई हैं, ये हमें बता रहा है। 2022 से आप देखिए कि एक भी बार मौका नहीं मिला इस स्टॉक के अंदर रिटर्न कमाने के लिए, पूरा का पूरा ध्वस्त है, पूरा का पूरा बिगड़ा हुआ है मामला। और वैल्यूएशन हाई और प्रमोटर इस वैल्यूएशन पर जब आपका स्टॉक जो है वो 1600 से गिरकर लमसम लमसम 40% 45% ऑलरेडी क्रैश्ड है हायर साइड से, इतने सस्ते भाव पर मिल रहा है, तब जाकर प्रमोटर सेल कर रहे हैं। सो दैट ये थोड़ी सी बात अच्छी नहीं लगी। अब आप देखिए किस तरीके से आप जो है वो 3 साल से बचे बचे घूम रहे हैं। अगर आप देखें तो लो लगाता है ये स्टॉक और अपने प्रीवियस लो के पास गया, थोड़ा सा लो और लगाया और वापस से घूम जाता था। तो ये कंसोलिडेशन चल रहा था 3 साल से। अब ये यहाँ पर जो है क्या होने वाला है, क्या ये कंसोलिडेशन अब एक बड़े क्रैश में बदलने वाला है या फिर से आपको जो है वो एक बाई का टाइम आ चुका है, बाई की रेंज आ चुकी है। तो अभी अगर आप बात करें तो वैल्यूएशन की बात करते हैं जरा, वैल्यू इस प्राइस पर कितनी है। देखिए आपका प्राइस तो तय हो चुका है, आठ सौ छब्बीस रुपये इस स्टॉक की वैल्यू आंक दी है प्रमोटर ने कि भैया हमारे हैप्पीएस्ट माइंड की जो एक प्राइस की वैल्यू, वो एक शेयर की जो वैल्यू है वो आठ सौ छब्बीस रुपये हमें लगती है, हमारे कंपनी का जो स्टॉक, जो शेयर है उसका भाव हमें लगता है। तो उस हिसाब से वैल्यूएशन यहाँ पर जो है समझ में आ रही, ठीक है। पी रेशियो देखिए, पी रेशियो से क्या हम कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आप हाई ग्रोथ में गिनती करे जा रहे हैं, आप हाई ग्रोथ में आ रहे हैं तो आपका पी रेशियो सिंपली बात है आपका इंडस्ट्री पी से हायर साइड होगा। 30.53 के कंपैरिजन 51.59 पर दिख रहा है, ठीक है। बट बुक वैल्यू आपका जो है वो 97.14 रुपए और आपका price to book value 8.66 time, जबकि आप ही का जो कॉम्पिटिटर है, एक बिग कॉम्पिटिटर है जिसके बारे में मैंने आपके सामने हमेशा एक बात करी है, वहां पर आपके सामने रिटर्न है। सबसे बड़ा कॉम्पिटिटर इनका डेटामेटिक, ठीक है, उसका भाव चल रहा है छह सौ छब्बीस रुपए के आसपास। ये स्टॉक जब ये सोलह सौ के अराउंड था तो वो स्टॉक लमसम लमसम यहाँ पर जो है, जब ये चल रहा था तो वो सौ रुपए पर था। मैंने आपसे कहा था कि इस स्टॉक के अंदर से वैल्यूएशन हाई है हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर, डेटामेटिक में बहुत बड़ा कंफर्ट है। आज के टाइम में हैप्पीएस्ट माइंड बारह हजार करोड़ की कंपनी है और डेटामेटिक सौ रुपए से आठ गुना रिटर्न बनाया और अभी भी आपका रिटर्न एक स्टेबल रिटर्न है, बिकॉज आपके जो फाइनेंशियल है वो यहाँ पर ग्रोथ यहाँ पर दे रहे थे और आप ऑलरेडी सस्ते हुए कर रहे थे। अब आप प्राइस टू बुक वैल्यू की बात करें तो eight eight point sixty six time आपका हाईएस्ट माइंड का चल रहा है। वहीं डेटामेटिक का बात करें तो फोर टाइम के अराउंड है, फोर टाइम से ऊपर नहीं है, फोर टाइम से नीचे है एक्चुअल में, समझ रहे हैं ना। तो ये आप बात करिए, और फाइनेंशियल में दोनों बराबर, दोनों की प्रॉफिटेबिलिटी आसपास है, दोनों की सेल्स आसपास है, तो आप उसको उठा के देखेंगे और इसको उठा के देखेंगे तो बिग कंपैरिजन हो जाएगा। तो ये बात सबसे बड़ी है कि आपको चुनाव करना होगा। यहां पर रिटेल इन्वेस्टर के सामने एक केस स्टडी भी बन सकता है हैप्पीएस्ट माइंड, कि देखें किस तरीके से यहां पर जो है मार्केट बूम था और आईपीओ आया और आईपीओ चल पड़ा, ग्रोथ नहीं आई कंपनी के अंदर, फाइनेंशियल के अंदर, तो उस स्टॉक से टाटा बाय बाय कर लेना चाहिए जब वो स्टॉक बहुत ही हाई पर ट्रेड कर रहा हो। सीधी सी बात है, ठीक है ना। प्रमोटर इतना बड़ा यहाँ पर जो है आपके सामने डिस्काउंट के बावजूद स्टेक सेल कर गया, तो इससे ज़्यादा बड़ी बात क्या है। तो यही चीज़ है समझने वाली। ये बात को आपको समझना चाहिए कि आपको स्टडी करना बहुत ज़रूरी है। अब डेटामेटिक और हैप्पीएस्ट माइंड का आप खुद ही कंपेयर कर लीजिएगा, आपको बहुत सारी बातें समझ में आ जाएंगी कि आप गलती क्या करें। खैर, हम बात करते हैं मूविंग एवरेज की एंड सेकंड लास्ट, यहां पर आप क्या है देखिए, आप जहां से टूटे हैं ना वो एक रीजनेबल प्राइस था, एक्चुअल वो हिस्टोरिकल प्राइस था। ये हजार रुपए और नौ सौ साठ रुपए, इसके बीच में बहुत तेजी से गिरता है ये स्टॉक। क्यों गिरता है? पहला रीजन, ये आपका हिस्टोरिकल डेटा है, ये आपका 2023 अक्टूबर अक्टूबर नवंबर, sorry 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 अगस्त सितंबर में ये आपका हाई लगा नौ सौ साठ रुपए का, नौ नौ सौ पैंसठ रुपए, सत्तर रुपए के आसपास का गिर गया ये स्टॉक। वापस से इसने यहाँ पर जो है दिसंबर के टाइम कोशिश करी, उसी लेवल के आसपास पहुंचा 960 के और गिर पड़ा ये स्टॉक। वापस से कोशिश करी, वापस से उसी लेवल से गिरा, ठीक है। ये दो आपके लेवल हो चुके। आपने अभी कोशिश करी 960 तक यहाँ पर गए और आप जो है वो ध्वस्त हो गए। तो ये एक बहुत ही एक जो रेंज है ना हज़ार से नौ सौ साठ रुपए की, ये बहुत ही क्रूशियल रेंज रेंज बन चुकी है हैप्पीएस्ट माइंड के अंदर, जिसे क्रॉस करना आसान नहीं, आसान नहीं। ये मार्केट सेल जो है ना, जो प्रमोटर ने किया, ये मार्केट को बिल्कुल पसंद नहीं आया, अदरवाइज रिकवरी आ जाती स्टॉक के अंदर आज की डेट में इतना बड़ा डिस्काउंट करने के बाद, ठीक है। अब आप कहाँ पर हैं, तो ये आपको रीज़न समझ में आ गया हो कि क्यों वहां से सेलिंग आई इतनी बड़ी, ये आपको रीज़न समझ में आ गया हो। दूसरी बात करते हैं सपोर्ट की, ठीक है। आप घूम रहे हैं कहाँ पर, आप घूम रहे हैं नौ sorry eight thirty seven point eighty five, ये एक बाइंग रेंज है और आप मूविंग एवरेज के पास है। आठ सौ सत्ताईस रुपए आपका जो है वो मूविंग एवरेज है, बहुत ही क्रूशियल इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ से कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट मिलना चाहिए इस स्टॉक के अंदर। बट यहाँ पर ध्यान रखनी चाहिए जो हायर जो एक रेंज है ना, हज़ार से नौ सौ साठ, जब तक ये क्रॉस नहीं होगा तब तक कोई यहाँ पर जो है समझ में, समझ से बाहर है ये स्टॉक, सीधी सी बात आप ये कह सकते हैं। बट 827 को प्रोटेक्ट करना जरूरी। और आप में और ये प्राइस जो है ना इंपॉर्टेंट लेवल दस रुपये का गैप रह चुका है। अभी पता नहीं डेढ़ घंटा बाकी है, एक घंटा बाकी है, सॉरी एक घंटा बाकी है मार्केट बंद होने में। अब क्या हो रहा होगा पता नहीं करंट में। बाइंग जो रेंज है लास्ट, ये बाइंग रेंज बहुत ही इंपॉर्टेंट रेंज है। ये आपके सामने 2022 से 2024 का ये डेटा है। और यहाँ पर इस स्टॉक ने एक कंसोलिडेट किया था 825 और 788 के अंदर, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रेंज बन गई। उसके बाद सेकेंड टाइम 2023 में ये बात यहाँ पर देखने को मिली, दोबारा ये स्टॉक गिरा और यहाँ पर कंसोलिडेट हुआ उसी जगह पर 825 से 788, 788 को थोड़ा सा तोड़कर नीचे गया, बट ये एक रीजनेबल यहाँ पर जो है ना एक रिकवरी आ गई, ठीक है भाई। दूसरा यहाँ पर 2023 में ही एक और बार यहाँ पर 825 से 788 के अंदर आना हुआ और यहीं से ये स्टॉक घूम गया दोबारा। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो दो बार और कोशिश कर चुका है और यहाँ पर 742 का लो लगाया और वापस से ये घूम गया, कंसोलिडेट किया उसी रेंज में 825 से 788, दोबारा लो लगाया बट 742 को बीट नहीं किया और वापस से घूम गया और आपको 965 का अभी लेवल है। तो ये आपके सामने चल रहा है, एक कंसोलिडेशन है और इससे बाहर निकलने की तैयारी, या तो ये सात सौ बयालीस रुपये तोड़ देगा या फिर यहाँ पर जो है आपका हज़ार रुपये तोड़ देगा। दो चीज़ें होनी है, जिस तरफ भी ये स्टॉक जाएगा उधर की तरफ आपको मुड़ना होगा कहीं ना कहीं। और यहाँ पर बाइंग रेंज आ रही है 825 से 788 दोबारा। मेरे ख्याल से 742 को एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और क्रूशियल लेवल मानकर कोई बाई अगर करना चाहे तो कर लें, बट यहाँ पर जो है 742 अगर टूटता है तो हट जाना है किसी कीमत पर, सीधी सी बात है। 742 इज मतलब आप समझिए इससे समझौता नहीं कर सकते। इवन यहाँ पर चकमा देने की क्या को-, कोशिश होगी, यहाँ पर आपको जो है वो कहीं ना कहीं मार्केट बेवकूफ़ भी बनाने की कोशिश करेगा रिटेल निवेशक को। क्या है वो 742 तोड़वा दिया, ठीक है। हिस्टोरिकल डेटा आपको मैंने शुरुआत में दिखाया, 742 टूट गया, 700 तक गए, घूम जाएगा स्टॉक। बट आपको चेक क्या करना है, ये घुमाने की कोशिश करेगा, आपको ये देखना है कि 788 और 825 अगर ये टूट गया ना ये अभी, तो ये अब जो सपोर्ट जोन है वो अब एक सेलर जोन बन जाएगा। यहाँ से बिकवाली जो है वो दोबारा आएगी, भले ही 700 से ये घूम जाए बट ये यहाँ पर टिक नहीं पाएगा। अगर आठ सौ छह, पच्चीस जो है वो दोबारा तोड़कर ऊपर निकल जाएगा तब आपको उस तेजी पर भरोसा करना है, अदरवाइज वो तेजी जो है वो तेजी नहीं होगी, वो एक बेवकूफ़ बनाने का एक ट्रैप का एक जगह होगी, सीधी सी बात है। तो कुछ इस तरीके से आपको स्ट्रेटजी बनानी है और तब काम करना है। या तो ये हज़ार रुपये क्रॉस कर जाए या 742 ये तोड़ जाए।
तभी यहाँ पर जो है एक मूव रहेगा। तो अभी जो है वो कोई बिकवाली की जगह नहीं है मेरे हिसाब से। अभी जो है पैनिक मत करिए, जो गिरावट आ गई है वो एक बाइंग की तरफ है। और जब आप कहिएगा क्रूशियल टाइम जो है वो चल रहा है, लेकिन अगर 742 एक बार टूटा तब आप कहिएगा कि अरे दिक्कत हो गई अब स्टॉक के अंदर, अब दिक्कत हो गई। तो तब तक यहाँ पर जो है मजबूत रहिए जब तक ये 725, 788 का, सॉरी 825 और 78, 788 का जो लेवल है वो टिका हुआ है। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार इस डेटा को देख लीजिए और सही से देख लीजिए, उस हिसाब से आपको काम करना है कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर, क्योंकि फंडामेंटल आपके काम है नहीं, आपको जो है वो टेक्निकल का सपोर्ट लेना होगा, सीधी सी बात। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया होगा। एक बार यहाँ पर जो है निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर या एडवाइस से जरूर सलाह लीजिएगा, खुद की स्टडी करिएगा, उससे बेहतर कुछ भी नहीं है। तो आपके कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में गया और अधिक वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।